हेलो इन्वेस्टर्स, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन के साथ में टोटल में सात ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे stock bonus, stock split and dividend announce कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आइए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले शेयर की। तो कंपनी का नाम है Chambal fertiliser limited. Chambal fertiliser का जो शेयर प्राइस है वो 380 रुपीस के आसपास में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे Buyback अनाउंस करके रखा है 450 रुपीस का, जिसका मतलब ये है अगर आप Buyback के अंदर में अपना एक शेयर कंपनी को वापस सेल करते हैं तो कंपनी आपको एक शेयर के बदले में साढ़े चार सौ रुपये दे देगी। एंड ये जो Buyback है टेंडर ऑफर के थ्रू रहने वाला है, आपको अपने शेयर्स को यहाँ पे टेंडर करना पड़ेगा एंड टेंडर करे हुए शेयर्स में से कुछ शेयर्स आपके Buyback के लिए चले जाएंगे। एंड याद रखिएगा यहाँ पे टोटल जो Buyback साइज है वो 1.55 करोड़ शेयर्स का रहेगा, जो कि 700 करोड़ रुपीस का Buyback बन जाता है। तो आप चाहे जितने मर्जी टेंडर कर लीजिए शेयर्स, जितने percent of the share select होने हैं सिर्फ उतने ही होंगे, इस चीज का ध्यान रखिएगा। बाकी Buyback को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अपकमिंग में है। जैसे ही कंपनी एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अनाउंस करेगी मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Tanla platforms limited. Tanla platforms का जो शेयर प्राइस है वो 1086 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज कर दी है ट्वेंटी थर्ड ऑफ जनवरी को। एंड इस बोर्ड मीटिंग का जो पर्पस है वो डिविडेंड एंड साथ ही साथ में क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स को लेकर के रहने वाला है। तो 23 जनवरी को कंपनी यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस करेगी एंड अगर कंपनी ने अपनी डिविडेंड हिस्ट्री यानी कि पास्ट में कंपनी ने अपने इन्वेस्टर्स को जितना भी डिविडेंड दिया है उसके अकॉर्डिंगली एक अच्छा डिविडेंड अनाउंस कर दिया तो डेफिनेटली इस स्टॉक के अंदर में हम लोगों को एक अच्छी खासी रैली देखने को मिल सकती है। टैनला प्लेटफॉर्म्स फंडामेंटली फाइनेंशियली काफी स्ट्रॉन्ग कंपनी है, तो जरूर से इस स्टॉक को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है क्यूमिन्स लिमिटेड। क्यूमिन्स लिमिटेड का जो शेयर प्राइस है वो 2033 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज कर दी है सेवेंथ ऑफ फरवरी को एंड इस बोर्ड मीटिंग का भी जो पर्पस है वो डिविडेंड एंड साथ ही साथ में क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स को लेकर के रहने वाला है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है tiger logistics limited. Tiger logistics का जो शेयर प्राइस है वो 838 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे stock split अनाउंस करके रखा है वन इस टू टेन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो वो टोटल में 10 शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर बेशक आपके पास में चाहे इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हो, आपका हर एक स्टॉक यहाँ पे 10-10 स्टॉक्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड अभी तक कंपनी ने stock split को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अनाउंस नहीं करी है। जैसे ही कंपनी एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अनाउंस करेगी मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा।
अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है अक्षर स्पिंटेक्स लिमिटेड। अक्षर स्पिंटेक्स का जो शेयर प्राइस है वो चार से पांच रुपए के आसपास में चल रहा है। जी हाँ, चार रुपए का एक पेनी स्टॉक है। एंड इस कंपनी ने यहाँ पे stock bonus अनाउंस करके रखा है वन इस टू फाइव के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी के पांच स्टॉक्स हैं तो यहाँ पे आपको एक स्टॉक एज अ Bonus मिलेगा। टोटल में जो आपके पांच शेयर्स हैं वो छह शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएंगे। देखिए फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के चाहे जितने मर्जी स्टॉक्स हो, हर पांच स्टॉक्स के ऊपर में आपको एक स्टॉक का Bonus दे दिया जाएगा। एंड अगर आपको सच बताऊं तो काफी ज्यादा बेकार रेशियो से यहाँ पे Bonus अनाउंस किया गया है। एंड इसी चलते इस स्टॉक के अंदर में हम लोगों को काफी गिरावट भी होती हुई देखने को मिली। बाय the way company ने Bonus को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अनाउंस कर दी है, जो कि फिफ्थ ऑफ फरवरी की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है केवल किरण क्लोथिंग लिमिटेड। केवल किरण क्लोथिंग का जो शेयर प्राइस है वो सेवन हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीस के ऊपर में चल रहा है। एंड इस कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज कर दी है ट्वेंटियथ ऑफ जनवरी को। एंड इस बोर्ड मीटिंग का जो पर्पस है वो डिविडेंड एंड साथ ही साथ में क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स को लेकर के रहने वाला है। अब ये कंपनी भी आप कह सकते हैं एक अच्छी कंपनी है। एंड अगर कंपनी ने अपनी डिविडेंड हिस्ट्री के अकॉर्डिंगली एक अच्छा डिविडेंड अनाउंस कर दिया और साथ ही साथ में क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी एक अच्छी ग्रोथ रिपोर्ट कर दी तो डेफिनेटली इस स्टॉक के अंदर में भी हम लोगों को एक तेजी देखने को मिल सकती है। तो जरूर से केवल किरण क्लोथिंग के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है HPCL यानी कि Hindustan petroleum corporation limited. Hindustan petroleum का जो शेयर प्राइस है वो फोर हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीस के ऊपर में चल रहा है। एंड हिंदुस्तान पेट्रोलियम की तरफ से काफी बड़ी अपडेट निकल करके आ रही है। बेसिकली यहाँ पे आनंद राठी शेयर्स करके एक काफी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है। And Anand Rathi brokerage firm ने जो है HPCL के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है। एंड यहाँ पे टारगेट्स दो दिए गए हैं। पहला टारगेट दिया गया है फोर हंड्रेड एंड सिक्सटी रुपीस का एंड जो दूसरा टारगेट दिया गया है वो फाइव हंड्रेड एंड ट्वेंटी सिक्स रुपीस का दिया है। अब ये जो फोर सिक्सटी का टारगेट है ये लगभग करंट मार्केट प्राइस से दो परसेंट का बन जाता है, जो कि इंट्राडे के लिए दिया गया है। एंड जो फाइव हंड्रेड एंड ट्वेंटी सिक्स रुपीस का टारगेट है वो लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव को देख करके दिया गया है। तो लॉन्ग टर्म के अंदर में आनंद राठी शेयर्स एक्सपेक्ट करके चल रहा है कि फोर फिफ्टी रुपीस से लेकर के फाइव ट्वेंटी सिक्स रुपीस तक जो है आपको हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड का जो शेयर है वो आता हुआ देखने को मिल जाएगा। अब यहां से काफी अच्छा टारगेट बन जाता है, कंपनी भी स्ट्रांग है, इसमें कोई शक नहीं है। तो जरूर से आप हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड के शेयर के ऊपर में नजर बना के रखिएगा और जरूर से आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा। एंड इसके अलावा आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट्स का बेनिफिट मिल पाए, तो आपको उस स्टॉक को उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा।
बाकी इस वीडियो के अंदर में इतना ही। यही सात स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split and dividend announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा। प्लीज इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Fino media के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.